इस वक्त भारत में सोशल मीडिया से लेकर स्यासी गल्यारों तक एक सवाल की गूंज है सवाल ये कि इस लोक सभा चुनाओ में राहुल गांधी अमैठी सीट से क्यों नहीं उतरे क्या इसलिए कि राइबरेली की सीट अमैठी की तुलनामे कॉंग्रेस के लिए जादा सुरक्षित दिख रही है या फिर वजह कुछ और है चलिए हर बड़े पहलू का टटोल कर इस सवाल का असल जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं अब राइबरेली में खोज रहें रास्ता अरे डरों मर्ट भागों मर्ट बहुत अच्छी चॉइस है बहुत समय से के शर्मा जी समाल रहे हैं अमेठी को आज अमेठी में चुनाओं में वोट पढ़ने से पहले ही एक इतिहास रच चुका है राहुल गांधी जब साल 2019 में अमेठी से लोकसभा चुनाओं भारे थे तो वो केरल की वाइनाट सीट की वजह से सांसद रह पाए कुछ वक्त पहले कहा गया था कि राहुल 2024 में यूपी की किसी सीट से चुनाओं लड़ना नहीं चाहते क्योंकि वो यहां से जीत भी गए तो भी उनके लिए वाइनाट छोड़ने का फैसला मुश्किल हो जाएगा उस दोरान ये बात सामने आई कि राहुल ने वाइनाट सीट छोड़ी तो उसका असर केरल के आगामी विधान सभा चुनाओं में दिख सकता है उधर प्रियंगा गांधी को लेकर भी खबर आई कि वो भी अमेटी या राय परेली से चुनाओ लड़ना नहीं चाहती यहाँ एक दलिल ये भी दी गई कि कॉंग्रेस नहीं चाहती कि उस पर चुनाओी सियासत में परिवारवात का आरोप लगे ऐसे में इस बात पर चर्चा शुरू हो गई कि अगर गांधी परिवार से कोई हिंदी पट्टी में चुनाओ नहीं लड़ेगा तो कॉंग्रेस को क्या ये भारी नहीं पड़ेगा जब इसी चर्चाने जोर पकड़ा तो रायबरेली और अमेठी को लेकर राहूल का नाम सामने आने लगा लंबे सस्पेंस के बाद आखिरकार कॉंग्रेस ने एलान किया कि वाइनाड से चुनावी मैदान में उतरे राहूल रायबरेली से भी चुनाव लड़ेंगे वहीं कॉंग्रेस ने इस बार गांधी परिवार के करीबी माने जाने वाले किशोरी लाल शर्मा को अमेठी लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतर दिया साल 1999 में सोनिया गांधी ने यहां से लोकसभा चुनाव जीता था फिर साल 2004 के चुनाव में वो रायबरेली चली गई और राहूल गांधी अमेठी से चुनाव लड़े और जीते भी आजादी के बाद से कॉंग्रेस ने अमेठी और रायबरेली दोनों सीटें ही तीन तीन बार ही हारी हैं साल 1997 में आपातकाल के बाद हुए चुनाव में इंद्रा गांधी रायबरेली से हार गई थी इसके बाद 1996 और 1998 के चुनाव में भी कॉंग्रेस इस सीट पर हरी थी मगर उसके बाद से यहां अभी तक कॉंग्रेस नहीं हरी साल 2019 के चुनाव में भी यहां कॉंग्रेस की सोनिया गांधी ने जीत दर्ज की थी फिरोज गांदी ने 1952 और 1957 में राय बरेली से चुनाव जीते थे वहीं इंद्रा गांदी ने 1967 में इस सीट पर जीत दर्ज की उनको 1971 में भी यहां जीत मिली लेकिन 1977 में वो यहां से चुनाव हार गई फिर साल 1980 में इंद्रा यहां से एक बार फिर जीती मगर मैडक सीट से भी जीतने पर उन्होंने राय बरेली को छोड़ दिया बात अमेठी की करें तो कॉंग्रेस 1977 और 1998 के चुनाव यहां से हार चुकी है इसके इलावा 2019 में भी यह सीट गवा चुकी है जब राहुल गांधी बीजेपी की इसमिर्थी इरानी के सामने चुनाव भार गई हमेठी सीट से सोनिया और राहुल से पहले संजा गांधी और राजीब गांधी भी सांसद रहे थे चलिए अब आपको इस मामने पर हो रही सियासी बैयानवाजी भी सुनवा देते हैं यह राजस्तान गई और राजस्तान से राजसभा में आई और हुआ भी यही मैंने पहले ही बता दिया था कि सांजादे वाइनाड में हारने वाले हैं और हार के डर से जैसे ही वाइनाड में मतदान समात होगा वो दीसरी स्वीट खोजने लग जाएंगे और अब दूसरी स्वीट पर भी उनके सारे चेले चपाटे कह रहते हमेठी आएंगे हमेठी आएंगे लेकिन हमेठी से भी इतना डर गए इतने डर गए वहाँ से भाग कर अब राइबरली में खोज रहें रास्ता ये लोग गुम गुम कर सब को कहते हैं डरो मात मैं भी आज उन्हें कहता हूँ और बड़े जी भरके कहता हूँ अरे डरो मात भागो मात अज गांधी परिवार का अमेठी लोगसभाद शेत्र से ना लड़ना इस बात का संकेथ है कि प्रधान मंतरी मोदी जी के दिशा निर्देश में उनके नेत्रित्व में अमेठी में जो बहुमुकी विकास हुआ है उस विकास के चलते आज अमेठी की जनता ये पूछ रही है कि अगर पात साल भारतिय जनता पार्टी के सांसत द्वारा अभूतपूर विकास संभव हुआ अमेठी में चार लाग गरीब परिवारों के शौचाले बने तीन लाग पचास हजार परिवारों को नल से जल मिला देड़ लाग परिवारों को जीवन में पहली बार विद्युत का कनिक्शन मिला एक लाग चौदा हजार घर बने गरीबों के आवास बने तो अगर पात साल में जिसमें दो साल करोना के थे अगर भारतिय जनता पार्टी के सांसत और सरकार के लिए ये संभव रहा चेत्र में क्यूंकि आज मैं अमेठी की जनता को नव संकल्प विकास का इसके साथ आश्वस्त करना चाहती हूं कि प्रधान मंत्री मोदी की सरकार कुना बनने वाली है प्रदेश में भारतिय जनता पार्टी की सरकार है दोनों सरकारों के मध्धि में समन्वे कर हम विकास को केंदर बिंदू बनाकर यहां काम करते रहेंगे अमेठी के भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं का पुरशार्थ परिश्रम मेरे नेत्रित्व का आशिरवाद उनका मार्ग दर्शन आज अमेठी में चुनाओं में वोट पढ़ने से पहले ही एक इतिहास रच चुका है और 20 मैं को जब हमारे नागरिक पोलेंग बूत पर जाएंगे नरेंद्र मोदी जी को पुना अपना आशिरवाद देंगे तब अमेठी लोकसभाचेत्र में एक नया इतिहास रचा जाएगा लेकिन किसी ने समझाया होगा कि स्रीमती सोनिया गांधी जी पिछली बार इतने ओटों से जीद गई थी इसलिए तुम अमेठी मत जाओ राइवरेली चलो लेकिन राइवरेली में अमेठी से भी बड़ी पराजय से राहुल गांधी जी की होने जा रही है और यह चुनाहों में बहुत मज़ा आ रहा है कि अब कांग्रेश के जो अपने को सरवे सरवा समझते हैं से राहुल गांधी जी वो राइवरेली में हैं और सपा के जो मुखिया हैं वो कन्नाज में और मैं मानता हूँ कि हम यह दोनों सीटे तो बहुत अंतर से जीतेंगे ही इस बार 80 की 80 सीटे जीतेंगे जतनी रहनी चाहें कर लें जितनी जल्दी चाहें कर लें लेकिन खिलेगा कमल साइकल पंचर होगी और हाथ का पंजा जंता मरोड देगी और कमल खिला करके मानी नरेद मुदी जी को तीसरी बार देश का प्रदान बंसी बनाई मैंने कहा ना डर इसमृति इरानी जी का भी है डर भारती जंता पार्टी का भी है डर वहां की जंता से भी है और उनको ये मालूम नहीं है कि जिस इस्तिति में वो 2019 में अमेठी से हार करके गए थे उससे भी खराब इस्तिति कांग्रेस पार्टी की समय राइबरेली में हो चुकी ये अमेठी से केल शर्मा को लडाना ठीक इसलिये था कि नाईइनटीन नाईटीवण में जब वहां राजियूजी आए तो कैपिटन सती शर्मा उनके साथ आए और तब से केल शर्मा उनके साथ है वे अमेठी में एक एक घर, एक एक परिवार, एक एक कार करता हो जाते हैं अब बात रही राए वेलिवी के तो परमपरा घतरूप से राए वेलिवी से सीनियर मेंबर जे होता है कौँ परिवार का उरोज गांदी साब के बाद इंद्रा जी ने यही चुर इंद्रा जी के बाद जब सुनिया जी आई तो अमेठी में राजी जी के सीच पे आई लेकिन जब रास्ती अध्धित बनी तो वो आ गए राइबरली और राहुल जी ने शुरू किया अमेठी से अब इस समय हमारे सरवच नेता अगर कांग्रेस में कोई है तो राहुल जानी है तो वो अपने अमेठी से यहां आ गए है अब वहां से परिवार की ही तरे एक सदर्श चुनाव लगा है